First question है यह question हमने ऐसा किया था कितना का हो गया इसमें आपको एक ही चीज आती है कि अगर आपके पास ABC point है और आपको B और A का pressure का difference निकालने हैं तो पहले आप P B minus PC करो H rho J और फिर आप PC minus PA करो L rho A L rho A एक horizontal में एक vertical में तो यह आपका horizontal में यह आपका vertical में PC की value उपर से नीचे पूट कर दो answer आजाएगा यह मैं already class में किया था ठीक है तो इस type की problem में मेरे खास के कोई दिक्काद नहीं आपको पता लग जाता है एक horizontal और एक vertical में लगा के answer आजाएगा ठीक पहरा question clear है दूसरा क्या answer है कितनों का हो गया कैसे किया ठीक है रहे है ठीक है रहे है वो कहरे है तो वोट हाइट शूड असरेंडरिकल वेसल पानी किस हाइट तक डालने यह रहा हाइट to make the force with which the liquid presses on the side of the vessel equal to force exerted by the liquid on the bottom of the vessel side पे और bottom पे force same है bottom पे force के है h rho g pressure into bottom का area force आ गई side wall पे average pressure के है side wall पे pressure के है h rho g by 2 और area कितने है 2 pi r into h ऐसा ही है तो 2 pi r h जड़ा करना है जड़ा solve क्या r है h is equal to r r है इसे equate कर लेना आज हमने किया न average pressure का concept तो average pressure की value h rho g by 2 तो ही उसको side के area से multiply कर दिया तो average force आगी walls के उपर walls के उपर force और floor के उपर force बराबर है equate कर क्या answer next है question number 2 के बाद question number 3 कितनों का question number 3 हो गया कैसे कैसे आप सब्सक्रेण अच्छा चल एक बार हो सकते हैं समझाना ना रहो तो एक काम करते हैं इस question को करने के लिए ये concept है वो question में ये कह रहा है कि आपके पास एक ball है आपके पास एक ball है और एक ball को आप यहाँ से उपर लेके आ रहे हैं इस ball का pressure यहाँ पर कितना है पी atmospheric प्लस हो जी और आपको यह बताना है कि height की value कितनी है ball उपर आ गई जब ball उपर आई तो सिर्फ atmospheric pressure हो गया पानी का pressure उसका खतम हो गया temperature remaining the same आप मुझे ये बताओ कि जब ball नीचे थी pressure ज़ादा था तो volume कम था जब उपर आगी pressure घट गया volume बढ़ गया तो pressure into volume का product जो है वो दोनों में क्या रहेगा same P into V का game है pressure into volume यहाँ पे pressure into volume यहाँ पे same है तो मैं ये पता है कि जब वो नीचे से उपर आया तो area चार गुना जादा बढ़ गया 4 times area हो गया तो आपको यह बतारे है height की value का है और pressure आपको given है atmosphere का 10 meter of water column मदब torsley ने last time याद है barometer का experiment किया था और torsley ने क्या आगा था तो mercury use करते हो तो height हमेशा क्या थिया 76 cm of mercury column लेकिन अगर वो पानी की tube यूज करता तो उसे पानी की tube में 10 meter तक की लंबी tube लेनी पड़ती इस लिए उसे mercury use की क्योंकि mercury भारी थी तो tube चोटी में काम चल गया तो 10 गुना कौन करेगा क्योंकि mercury की density 10 13 गुना जाद है तो 10 गुना जादा tube तो लगेगी तो मैंने क्या कि आप P1 V1 P2 V2 राइट क्योंकि question में area change हो रहे और volume क्या होता है 4 by 3 pi r cube area क्या होता है 4 pi r square यहां से मैंने r square निकाला r square से r की value निकाल ली under root लेके a की value a की power half 4 pi की power half इस r को उठा कि आप यहां पर put कर दें 4 by 3 pi r की जगा यह value आ गई तो इसका qो गया क्यों क्यों क्योंकि volume change हो रहे और यहां से area क्योंकि volume में तो फरग आना ही आना है और मेरेको question में variation area की given है तो मैंने volume की area की form में निकाल में तो मेरे पास क्या गया A की पावर 3 by 2 और यह 3 by 2 अब मैं कोशने स्टार्ट करता हूं तो question में क्या किया P1 V1 P2 A2 तो बोलो P1 का pressure नीचे कितने है atmospheric pressure plus HROG और volume कितने है 4 by 3 by area कितने है A1 बाकी तो constant है फिर जब मैं ऊपर आ गया ऊपर pressure कितना रहे गया P2 की जगा P atmosphere और area कितना हो गया A2 बाकी तो constant है सारे constant कट जाएंगे यहां से 4 by 4 by 4 by 3 by cut गया तो मेरे पास क्या बचा यहां से यह term बच गई यहां से A1 raise to power 3 by 2 बच गया यहां से P atmospheric बच गया और A2 question में क्या गेवन है 4 times A1 raise to power 3 by 2 हो गया इसको मैंने open किया 4 raise to power 3 by 2 A1 raise to power 3 by 2 A1 3 by 2 A1 3 by 2 cancel 4 times raise to power 3 by 2 क्या होता है 8 तो यह atmosphere यहां के minus हो गया तो ह रोजी किसके equal हो गया 7 times P atmosphere आपको एक atmospheric pressure कितना given है 10 meter of water column तो ह रोजी में 10 into density of water into G रोजी रोजी cancel height कितना आ गया 70 तो point समझ में आ रहे है कि क्या logic है इसके step समझ में आ रहे है ठीक है quit out इसमें क्योंकि problem पता है कि मैं यह question और ली भी कर सकता था अबर volume इचेंज ना होता यह तुम कह रहे हो ना problem में volume और area change हो गया नहीं तो यह तो मैं भी लगा रहा था कि उपर 1 atmosphere है नीचे 1 atmosphere प्रॉब्लम है साथ की साथ volume और area भी change हो रहे है तो तुम्हें pressure और volume का product के साथ ही काम करने है ठीक यहां तर कि एंड में कुछ नहीं है यहां तक क्लियर है यह 8 into p atmosphere है यह सिरफ p atmosphere है यह यहां जाके subtract हो गया 7 मन गया और p atmosphere question में क्या कि अबना 10 meter of water column तो 10 रोजी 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 आसल आएगा कैसे है ठीक है और कुछ तरीका भी है p p into v constant क्यों है मैं यह तो नहीं बोल सकता कि बॉल दो लगा क्योंकि gas की उपर लगता है लेगिन इस टाइप की problem में जब pressure और volume का concept चलता है बहुत नीचे से ऊपर ऊपर से नीचे आती है अगर कहीं भी जाओगी आप अगर कहीं भी ओशन के नीचे चले भी गाए compressibility नहीं बल्क मॉनलट नहीं नहीं कि वह आएगा फिक अड़ब हो जाएगी तो फिर p into v का product concept है चलता है ठीक माद इस टाइप की question में कि pressure और volume का concept है तो pressure बढ़ रहा है volume घट रहा है और pressure universally proportional to volume है जिसना pressure बढ़ेगा उतना volume घटेगा तो यह concept इसमें चलता है chemistry का लेना देना नहीं है boil लोग नहीं लगा जाया इसमेरे ठीक यह लोग सोच लेती है temperature constant लिखा तो ऐसा भी हो सकता था ठीक है तो इसमें next जो concept है इसमें 3 के बाद fourth क्यों हो गया यह असान है क्यों यह height क्या है capital H यह height क्या है small h तो p point की height उपर से कितनी है h minus h तो pressure क्या है p point पर h minus h रोजी तो माग कर ले रहा है तो p point का pressure प्रेशर पूच रहा है तो p point का pressure क्या है h minus h रोजी ठीक है यहां तक next question number 5 झाल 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 साथ है और वाटर की किती है वन है तीजिस में माइनस कर लो अपरेंट वेट ठीक क्या है यह पॉइंट यहां तक लियर है अपरा कि है दृड स्थान अगर यह गंबस्या यह यह था सहरा कि यह यह घृटशे द्ление हावा में तो त्वाह में तो तब ते यह यह थी हान сторону आब यह बाड़ी लेगी हैarm और अगर दोनों की densities बराबर हैं तो ना डूबेगी ना तैरेगी बस सर्फिस के साथ बैठी रहेगी सर्फिस के उपर रहेगी बस ऐसे ही है अब ये बताओ मुझे इसका डूब क्यों नहीं रहे है इसका actual weight कितने है अगर इसका volume V है तो actual weight है V into density of body into G और weight तो बराबर ही है तो net force के जीरो अब तुम गए तुमने इसको दबा दिया और छोड़ दिया लग गई ने लग गई और नीचे जाएगी ये लगाई तो नीचे जाएगी लगानी बंद कर दी तो फिर तो रूखना चाहिए था ना अगर पानी की कोई force ने resisting force अब क्या होगा तो चलती जाएगी क्यों आपने दबाया आपने दबाया छोड़ दिया ऊपर आने के लिगे कोई कोई तो force चाहिए और पानी की एक ही force है अब थ्रस्ट अब थ्रस्ट को तो हर वक्त कौन बैलेस करता जा रहा है वेट तो अब थ्रस्ट तो बचा नहीं तो फिर क्या बचा कुछ भी नहीं तुमारे पास तो बस जब तक तुम force लगा रहे हो नीचे जाएगी उसके बाद और लाने के लिए कोई नी बचाने के लिए कोई नी रोकने के लिए कोई नी नॉर्मली प्रैक्टिकल ऐसा नहीं होगा प्रैक्टिकल क्या होगा वाटर की रिस्टिंग फोर्स भी आज को रिटार्ड कर देगी पर अगर वाटर की रिस्टिंग फोर्स नहीं नहीं फिर वो नेट force 0 है वो चलती ही जाएगी और body swing कर जाएगी पानी की resistance force क्यों नहीं ले रहे ठीकि पानी की resistance force next lecture है viscostie तो अभी तो दुनिया में पानी की resistance existy नहीं करती तुम्हारे लिए अगली बार से exist करेगी अगली बार जितने भी question आएगे आज के बाद, अगली बार के बाद, उसमें विसकोस्टी आएगी, फिर पानी के रिजिस्टेंस आएगी, बोलो. प्रेक्टिकली तो तुम धक्का मार होगे, तब तक वो नीचे जाएगी, फिर टार्डिंग फोर्स को रोग देगी, पानी की फोर्स, फिर रूकी जाएगी, और क्या होगा, उपर तो नहीं आती, अच्छा कौन सी फोर्स को पर लाएगी, अब्ध्रस्ट, अब्ध्रस्ट कि अब एक्स्टरनल फोर्स लगा के, यह रहा, मैं फोर्स लगाऊं, आप इस क्वेश्टन की बात कर रहे हो कि नए कंटेनर की बात कर रहे हो, वैसे, ओके, देखो, सबसे पहले चीज, अगर आपके कंटेनर की डेंस्टी, पानी की डेंस्टी से बढ़ी आए, हाथ भी मत पानी की डेंस्टी से लो है, तो पानी उठाके उसे उपर फैंग देगा, तुम जितनी मर्जी फोर्स लगा लो, लेकिन तुम उसको छोड़ोगे, तो वो बॉल उपर ही आएगा, और अगर बराबर है, बस यह सकता है, जहां तुमने रोका वा रूख सकती है, पर अगर प कुछ नहीं हो सकता, रूख जाएगी न, पानी रोक लेगा उसे, इतना भी नहीं है, थोड़ा बहुत चलने देगा, पानी है, तो लेट थोड़ी में, फिर क्या होगा, रूखी जाएगी, रिटार्डिंग फोर्स को खतम कर देगा, इसकी नर्ची, रोक गई, अब कितनी इसकी दिस्टेंस पर रूखेगी, यह तो अगला चैप्टर बताएगा, वो इंटिकेशन से करना पड़ेगा, रिटार्डिंग फोर्स में फिर आपको काल्कुलोस करना पड़ता है, वो A is equal to dv by dt, और dxc multiply, dxc divide, इंटिकेशन से दिस्टेंस निगल सकता है, यही करना, अग पानी में कभी चलता पानी नहीं है, पानी चलाने के लिए प्रेशर डिफ्रेंस करना पड़ेगा, अगले से अगला चैप्टर है, फ्लुइड फ्लो, उस पे पानी सर्फ चलता देखेगा, रुका हुआ पानी में है, दो पार्ट में डिवाइडेड है ना, अभी stationary है, फिर प्रेशर डिफ्रेंस मेंटेन करोगे, एक पाइप में, फिर पानी चलेगा, और पानी चलेगा, उसकी velocity, उसकी energy, kinetic potential सबा जाएगी, ऐसा है, यह chapter ऐसा है, इसको fluid mechanics बोलते हैं, mechanics पे जाने वाले हैं आप हम, next, जितन, यह वो इस type की problem में कुछ करना ही नहीं है, अगर किसी भ यहाँ G है, वहाँ G-A हो जाएगा, G-G हो जाएगा, इसे body का weight कै है, आप उलेंगे 0, अब thrust कै है, V into rho into G, G-G, 0, तो जब भी कोई free fall में गिरेगा, अब thrust उसकी उसकी उपर क्या हो जाएगा, 0, पानी अब thrust नहीं लगाएगा, तो point clear है यहाँ तक, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि यहाँ तक clear है, इस question में, क्या हमने ऐसा question की है, तब, coin वाला, यह coin वाला question का दूसरा form है, वो गहता है, आपने ice ली, ice में lead की bullet डाल दी, ice तैर रही है, bullet भी तैर रही है, तो पानी का level इतना है, ice पिगल गई, ice पिगल गई, bullet डूब गया, तब वो उतना पानी डिस्प्लेस नहीं कर पाया, अब वो कम डिस्प्लेस कर पाया, तो level will decrease, हमने ऐसे भी किया था, boat में, वो बच्छा चला गया, वो पत्थर लेके चला गया, उसने पत्थर लेक में कर गई, level will decrease, सब के अंदर decrease है, मैं अगरी कर गया आपके साथ, थोड़ टेक्निकल कोईशन पूछ लिया, उसने, पूछा तो बड़े, उसने तना सोचा नहीं क्या पूछ लिया, मैं आपको और डीप, मैं आपको बताता हूँ, उसने क्या सोचने है, थीक है, मैं तुम्हें और इससे भी बड़ा कुशन देता हूँ, तुम छोड़ो यार, तुम आप उसमें जगटे रहे न, लो, एक बंदा कोल्डरिंग पी रहा है, उसमें उसमें बरफ डाल दी, पीमेच की बुक है, तीन कोशन पूछे गए है, पहला कोशन, क्या था, कोल्डरिंग पी रहा है, बरफ डाल दी, बरफ पिगल गई, पानी का, कोल्डरिंग का लेवल बोलो क्या हुआ, बस इतना लेवल है जी मेरा कोक का, जब बरफ है, पिगल गई, लेवल नीचे, लेवल सेम की लेवल उपर, तुम यह आंसर दे नहीं सकते हैं, तुम्हें बरफ की डेंस्टी नहीं पता क्योंकि, अब पॉइंट 9 है, डेंस्टी 0.9 है, चलो डेंस्टी 1 है, अब तीन कोश्चन बना रखे, अगर बरफ की डेंस्टी भी पानी के इक्वल है, तो क्या होगा, सेम कोश्चन में, और बर बराबर है, तो क्या होगा, अब बोलो, अब इसमें सेम भी रह सकता है, और कम होगा की बढ़ेगा, क्योंकि वॉल्यूम पिगलने के बाद देंस्टी कम है, कम वॉल्यूम निकलेगा, तो गिर भी सकता है, मतलब आप अराम से सोच ले ना, यह देंस्टी के उपर डेंस्ट करेगा कि यह आपके पास देखो यह आपके पास पानी है यह तो आईस ने क्या किया इस को यहां से ओपर लेती ही हुई है ठीक है तो ice ने इतना coldering क्या किया displace किया इतना volume displace किया ये volume of water displaced होता क्या है weight ये जो weight of water displaced क्या है weight of ice यही अगर मैं इस वेट को क्या करता हूं इसको पिखला देता हूं तो पानी का वेट और इसका वेट बराबर आएगा अगर मुझे बताओ जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है मास बाए देंसिटी यहां पर गेम वेट की नहीं है यहां पर गेम वॉल्यूम की है क्या कि पिखलने के पर कितना वॉल्यूम देगा आईज उस पर मैटर करेगा क्या कि दिवाटर डिस्प्लेस तो बराबर ही है अगर देंसिटी कम हुई आईज की मास में चेंज होता हूं तो वॉल्य के साथ नहीं करनी आपने कैलकुलेशन मास पर देंस्टी के साथ करनी है यहां से आपका अंसर आएगा तो कुछ भी हो सकता है डिपेंडिंग अपन देंस्टी बदर देंस्टी कम है तो वल्यूम जादर निकलेगा बात खतम कुछ अंसर क्या होगा इसमें go down ही होगा ये question आपने next time करने आपी नहीं करना इस question का answer हूए AH इसी पूल छॉड़ ≡ ≡ ≫ ≡ ≡ ≡ ≥ ≡ ≑ झाल झाल इस कुश्चिन में आपको एक स्प्रिंग गवन है और लीकोड की डेंसिटी तू रो गिवन है, बदी की डेंसिटी रो गिवन है बॉड़ी डेंसिटी रो गिवन है तुम क्या मुझे यह बता सकते हो कि अगर आपके पास एक क्यूब है जिसकी लेंथ एल है क्योशन सुनो देहन से एल लेंथ है क्योग की डेंस्टी रो है और वह तैर रहे किसी पानी में जिसकी डेंस्टी टू रो है कितना पॉर्ष फ्लोट करेगा कुछ हवा में कुछ पान अगर आपके पास एक क्यूब है और क्यूब की साइड एल है और वह एक लीकवड में तैर रहे है जिसकी डेंस्टी टू रो है और बॉड़ी की डेंस्टी रो है तो क्वेश्चन आएगा उसका कितना पॉर्ष रहेगा आर्गमणीज लगाओ weight of liquid displaced is whole weight of the cube weight of liquid displaced क्या है l into l into h volume of liquid displaced into density of liquid into g whole weight में total volume into density of body into g solve करो h is equal to l by 2 तो एक shortcut है अगर कोई भी body अपने से half density यानि की liquid की density body की density से double है तो solve भी नहीं करना l by 2 बोल देना है और अगर 3 times है l by 3 बोल देना है अगर 4 times है l by 4 बोल देना है तो आज यह question तो ऐसे ठीक हो जाने है आपके cube के और बहुत सारी question में क्यूभी आता है cube के लिए लगाना है और किसी के लिमत लगाना अब यह question है आपका question objective यही तो है एक spring है यह बिल्कुल भी compressed नहीं है इसके ऊपर एक block है बिल्कुल भी इसके contact में है पर तो touch भी नहीं कर रहा एक तरीके से और दबा तो बिल्कुल भी नहीं रहा तो एक cube है जिसकी length l है लेकिन density रहो है और liquid की density 2 है तो यह मुझे बताने की जूरती नहीं है कि इसका कितना portion पानी में समर्ज रहा होगा l by 2 spring बिल्कुल भी compressed नहीं है तुमने क्या किया इस block के ऊपर एक weight डाल दिया w value तो यह दब गया कितना दबा l by 2 spring भी कितना दब गया l by 2 question है यह weight कितना है और यह rest पर आगया system equilibrium में है तो बताओ यह weight कितना है अब यह weight पे यह weight का हांट कर रहा है नीचे इस weight पे कौनसी दो forces है जो इसको चाहते है कि ऊपर चला जाए पहली force कौन upthrust पानी चाहता है उपर जाए दूसरा spring के force तो फिर weight w क्या होगा w weight की जो value निकालनी है वो होगी spring की force spring की force क्या है k into l by 2 क्योंकि l by 2 spring जो है वो compressed है into extra upthrust यानी कि देखो तैर तो यह पहले भी रहा था यादा है last time हुने boat वाला question किया था man बैठ गया तैर तो boat पहले भी पर इस weight ने इसको l by 2 extra नीचे डाल दिया तो l by 2 portion ने कितना liquid displace किया l into l into l by 2 liquid displace किया क्योंकि इसके बैटने की वज़े से w की weight की वज़े से l by 2 portion नीचे गया into weight of liquid displace या अब सस्ट में क्या होता density of liquid into g option mark कर लो option mark कर लेना इसको common निकालके yellow तो option mark कर लेना answer आएगा समझ में आ रहा है यहां तक क्या logic है इसका ठीक है next cube of iron whose sides are of length l a cube है side l side का put into mercury mercury में चीरे ज्यादा तैरती है वालू मैं आपको क्यों कि देंस्टी तेरा point something है ना 13.6 into 10 की power 3 पानी की एक है तुम तो पानी में भी तैर लेते हो mercury में तो उठा उठा के उपर फैंकी कि तुम्हें mercury सब्सक्राइब तो मर्करी में अफ्रस्ट बहुत जब्रस्ट मिलने वाला है तो मर्करी में अफ्रस्ट है वो कह रहा है क्यूब ऑफ आयरन इसके उपर तैर रहा है weight of iron cube is w density of mercury is given depth to which cube sinks is given by expression कितना portion mercury के नीचे यह बताओ आर्कमणीज लगाओ ना आर्कमणीज में क्या है weight of mercury displace is whole weight of the body weight of mercury क्या है l by l into h into density of mercury into g और whole weight कितना given है w h निकालने ना answer तो आर्कमणीज लगाओ answer आएगा इसमें को doubt इसमें ठीक है तो आर्कमणीज समझ में आ रहा है कैसे लग रहा है तो weight of mercury displace is whole weight of the body next question है एक body है जिसकी density row है उसको मैंने एक हवा में u is equal to u से क्या किया ड्रॉप कर दिया लेक में फैंक दिया और कितनी हाइट से फैंका ह हाइट से फिर वह ball मान लो या कोई भी body है वह पानी के अंदर चली गई तो जो पानी की density या लेक की density है वो body की density से बड़ी है मतब यह body डूपेगी नहीं plastic की ball हो सकती है डूपेगी नहीं किसी instant पर reps पर आएगी और फिर यह ऊपर भी जाएगी कितने distance पर रेस्ट पर आएगी लेक के अंदर यह बताओ s निकाल लो कितने है तो यह u 0 है और यह विलॉस्टिक है अंदर रूट अफ 2gh हमा के अंदर तो जी acceleration due to gravity g use कर सकते है और जब यह नीचे गई रूट गई तो आपको s निकालना है तो अगर तुम यहां पर kinematics लगा दो v square minus u square 2as तुम्हें सिरफ पानी के अंदर ball की acceleration या retardation निकालनी है कितने है क्योंकि बॉल क्या करेगी पानी के अंदर रिटार्ड करेगी तो तुम्हें retardation निकालनी है क्वेशन में रिटार्डेशन कैसे निकलेगी रिटार्डेशन निकालने के लिए यह देखो जब कोई भी body liquid में है उसका actual weight कितने है जी रो जी अप्थ्रस्ट कितने है जी सिगमा जी या अप्थ्रस्ट में weight of liquid is placed है अप्थ्रस्ट में में लीकवड की density और actual weight में body की density अब क्योंकि जो body नीचे आ रही है तो यह force बड़ करी है ना body तो mask है body का volume into density V V V cancel A की value आ गई अब कानिमेटिक्स लगाओ लेकिन A के अंदर यहाँ पर negative ज़रूर लगाना क्योंकि यह acceleration ही है यह retardation है solve करके S निकालने ना answer आएगा calculation उसके बाद तो point समझ में आ रहा है कि liquid के अंदर आप G use मत करना liquid में G मत यूज़ करना liquid में A निकालना वो इस student बोला sir energy conservation लगा देते है हाँ या ना तो energy ने तो नहीं आथा medium में लगूँगी ने आप तरस कैसे adjust करोगे एक ऐसे adjust करोगे क्योंकि आप हवा में लगाते हो तो जी होता है आप तरस तो लेते ही नहीं conservation energy conservative force में लगाते ही हो इसमें कैसे लगा होगे non conservative है friction act कर रही है water की और friction होते होगे कैसे लगेगी लगेगी नहीं conservation ठीक मत लगाना यही लगाना यह कह रहा हूँ लगा मत देना summer potential kinetic equal तो मैं का G क्या पूट करेगा कि पानी के अंदर G है ही नहीं पानी के अंदर तो A है retardation फिरसे निकालने ही पड़ेगी उसके अंदर भी फाइदा नहीं मत लगाना चले घनी समझ में आ रहे है यहां तक quit out इसमें next question बस यह बता दो इस question retarding force क्या हो की बस कौन इस body को वापस लेके आएगा अपनी original position पे बस यह बता दो हाँ water water की कौंसी force अब थरस्ट ठीक है अंसर निकाल दो नहीं q को टेटा दोगर थीटा इंगल पर एक ट्यूब बना और थीटा पर टेटा कर दो देखो यह एक ट्यूब है यह पानी सर्फ ट्यूब में नहीं है पूरा liquid के अंदर ट्यूब है तैर रही है मान लो यह ऐसे तैरी और L portion इसका पानी के अंदर है आपने क्या किया इसको थीटा एंगल घुमा दिया थीटा एंगल घुमा के कितना portion liquid के अंदर रह गया ट्यूब का एक्स एरिया फ्रॉस सेक्शन के है ए तो इसका वॉल्यूम के है A into L इसका वॉल्यूम के है ए एकसी इंटू ऐखकोड़ का एकसी इंटव को यहां पर की अपस्रस लग दा सली ख्रॉक्ड़ का टेटा करने हैं भी आपकर्षस लगरी ख्रॉक्ड़ का तो टेटा करने पर अपस्रॉस बढ़ चाएगा पहले कम था अब जादा हो गया तो जो एक्स्ट्रा अप्वादी कौ हमें करने पहले यहां यहां- ने आपके निए को नियुकिंच स्बिए कवाद यहां प्त्रस्वाद ने अल और नायू दोका मतलब करने तो clear है यहां तक, तो tear रही है, तो whole weight of the body करने तो भी कर लो कोई बात नहीं next step final upthrust क्या है, ax, volume क्या है, ax, rho जी, अब इस geometry से cos theta क्या है, cos theta l by x, x is ly cos theta, put कर दिया, final upthrust है तो final में से initial minus किया, तो extra upthrust था जो वापस लेके आएगा, minus करकी यह term हा गई, यहां से a into l निकाल लेना, तो निकाल लेना mg by roji, यहां put करके यहां से निकाल लेना, जो निकाल लेना answer, option mark कर लेना, points में आ रहे है, और कोई लेके नहीं आएगा, upthrust ही लेके आएगा, तो upthrust क value, final, initial, दोनों का difference ही इसको वापस लेके आएगा, और यह इसका trick है, ठीक, body ऐसे है, ऐसे रहने तो पसंद करती है, कुछ तो upthrust लग रहे है, upthrust कितना लग रहे है, 10, जो बेट को balance कर रहे है, फिर तुमने टेडा किया, upthrust बढ़ गया 12, पर यह बाड़ी वापस ऐसे का रही है, 12 मैं से 10 गया, 2, max है न, cos theta less than 1 होता है, तो x बढ़ जाएगा, एसे, ठीक है,